Hello everyone, welcome back to Jazzy's kitchen. मैं आपकी दोस्त जसप्रीत आपके लिए एक बार फिर से लेकर हाजिर हूँ एक और नई Recipe. देखकर तो समझ ही गए होंगे। जी हाँ, आज मैं आप लोगों के लिए लेके आई हूँ हमारी आपकी सबकी फेवरेट Palak Paneer की Recipe. तो चलिए ज़्यादा टाइम वेस्ट ना करते हुए चलते हैं हमारी किचन में और स्टार्ट करते हैं बनाना हमारा Creamy Palak Paneer. तो गाइज़ हम आ गए हैं अपनी किचन में और हमने यहाँ पे ले ली है पालक, जिसके हमने एक एक पत्ते को तोड़कर धोकर साफ़ कर लिया है। ये वेट में 500 ग्राम पालक ली है हमने, तो हमने इसे साफ़ कर लिया है। हमें इसे करना है बॉयल, यानी हमें इसे ब्लांच करना है। उसके लिए हमने ले लिया है यहाँ पर एक पतीला। इस पतीले में हम डालेंगे पानी और ढेर सारा पानी। जी हाँ, इतना पानी डालेंगे जिसमें हमारी जो पालक के पत्ते हैं वो अच्छे से डूब जाएं। तो चलिए हमने यहाँ पे पानी डाल दिया है, बट अभी इसमें थोड़ा और पानी जाएगा, तो हम यहाँ और पानी डाल रहे हैं। तो बस इतना पानी इनफ है और हमें पानी को करना है बॉयल। तो देखिए पानी को एक बॉयल अच्छे से आ रहा है। तो अब हम इसमें डालेंगे हमारे पालक के पत्ते। बहुत केयरफुली आराम से इसमें पालक के पत्तों को डालिए। तो हम इसमें पालक के पत्तों को डालकर उसे ब्लांच करेंगे। ये जो पालक होती है ना, ये हमारी ऑलरेडी बॉडी के लिए, हेल्थ के लिए बहुत ही बढ़िया है। हमारे हेयर्स के लिए, हमारी स्किन के लिए ये बहुत ही अच्छा है। आयरन का और विटामिन ए और सी का भी ये बहुत अच्छा स्रोत है। तो पालक को ज़रूर अपनी डाइट में शामिल करें। और अगर मेरी तरह आपके भी पतीले में पूरी पालक ना आ रही हो ना, तो दो मिनट का वेट करें, इसे एक लिड से कवर करें और दो मिनट का वेट करें, जिससे कि पालक जो है ना वो हीट से थोड़ी सी डाउन हो जाएगी। देखिए हमारी पालक थोड़ी सी जो ऊपर तक भरी हुई थी थोड़ी डाउन हो गई है। तो अब बची हुई पालक भी हम इसमें डाल देंगे, जिससे कि सभी सारी पालक गर्म पानी में, बॉइल्ड वाटर में अच्छे से डूब जाए और ब्लांच हो जाए। हमें ना पालक को बहुत ज़्यादा बॉइल्ड नहीं करना है, ज़्यादा बॉईल करने से इसका कलर ख़राब हो सकता है। और इसका कलर हरा रखने के लिए हम करेंगे एक ट्रिक, यानी हम इसमें डालेंगे थोड़े से चीनी के दाने। जी हाँ, चीनी के दानों से इसका जो कलर है ना, हरा रंग है पालक का, ये ऐसे ही हरा बना रहेगा। तो चलिए हम इन पालक के पत्तों को अच्छे से बॉइल्ड वाटर में दबा के भिगो देते हैं, जिससे कि ये सभी पत्ते जो हैं सॉफ्ट हो जाएं। तो बस हम फ्लेम को कर देंगे ऑफ, क्योंकि हमें इसे बॉइल्ड बिल्कुल भी नहीं करना है और इसे हम पाँच मिनट का ऐसे ही पानी में भीगा हुआ रहने देंगे।
पाँच मिनट के लिए हम इसे रेस्ट पे रखेंगे लिड लगाकर, जिससे जो हमारी भाप में ही है ना ये पत्ते बिल्कुल सॉफ्ट हो जाएंगे। तो चलिए जब तक हमारी पालक तैयार होती है तब तक हम करते हैं ग्रेवी की तैयारी। तो ग्रेवी के लिए हमें चाहिए, यहाँ पे हमने लिए हैं दो मीडियम साइज़ के प्याज और छः टमाटर हमने लिए हैं मीडियम साइज़ के। पाँच से छः हरी मिर्ची ली हैं, ये बिल्कुल ऑप्शनल है, आप अपने हिसाब से अपने टेस्ट के हिसाब से ले सकते हैं। हमने यहाँ लिए हैं एक गांठ हमने लहसुन की ली है और दो इंच अदरक का टुकड़ा लिया है। तो चलिए हम तैयार करते हैं अपनी ग्रेवी। तो ग्रेवी के लिए हमारे पास ये जो सब्जियां हैं ना, यानी प्याज, टमाटर और जो लहसुन, अदरक, हरी मिर्च को हमें रफली चॉप कर लेना है, क्योंकि हमें इसे पहले पकाना है फिर हमें इसे ग्राइंड करना है। तो शेप कोई भी हो चलेगा। तो देखिए हमने इसे अच्छे से चॉप कर लिया है, प्याज को, टमाटर को और बाकी अदरक लहसुन को सबको। तो अब हम करते हैं अपनी ग्रेवी की तैयारी। तो देख लेते हैं पहले हमारी पालक का क्या हाल है। तो पालक देखिए हमारी ब्लांच हो चुकी है, इसके जो भी पत्ते थे वो सॉफ्ट हो चुके हैं बहुत। तो हम इस पालक के पत्तों को एक डिश पे निकाल लेते हैं, इसे डिश आउट कर लेते हैं। तो चलिए इन पत्तों को हम निचोड़ ले रहे हैं, इनका पानी निकाल कर हम इन पत्तों को एक डिश पे डिश आउट कर रहे हैं और हम इसे ठंडा होने के लिए रखेंगे, क्योंकि हमें इसे ग्राइंड करना है, इसकी एक पेस्ट बनानी है और ठंडे की ही पेस्ट बनानी है। इसे गर्म की पेस्ट बिल्कुल मत बनाइएगा, वरना ये उछल के आपके ऊपर आ सकती है और आप जल सकते हैं। इसलिए इन पालक के पत्तों को ठंडा करके हम इसे ग्राइंड करेंगे। तो चलिए जब तक पालक ठंडी हो रही है तब तक हम बना लेते हैं अपनी ग्रेवी। तो ग्रेवी बनाने के लिए हमने एक पैन को चढ़ा दिया है फ्लेम पर और इसमें हम डाल रहे हैं टू टेबल स्पून मस्टर्ड ऑयल। जी हाँ, मैं मस्टर्ड ऑयल यूज़ कर रही हूँ, आप कोई सा भी ऑयल यूज़ कर सकते हैं, लाइक सनफ्लावर ऑयल और refined oil, soybean oil, rice bran oil, any oil you can use. तो मैं यहाँ मस्टर्ड ऑयल यूज़ कर रही हूँ क्योंकि जो मस्टर्ड ऑयल का एक तीखापन होता है ना, वो मुझे सब्जियों में बहुत पसंद है। तो मैं कोशिश करती हूँ कि अपनी सभी सब्जियों में मैं जहाँ तक हो सके मस्टर्ड ऑयल का यूज़ करूँ। तो आप कोई सा भी ऑयल यूज़ कर सकते हैं। तो चलिए हमारा ऑयल हो चुका है गर्म और इसमें हम डा-, हमें डालना है एक छोटा चम्मच जीरा। जी हाँ, जिसे हम क्यूमिन सीड्स भी कहते हैं। तो हम इसमें डाल रहे हैं एक छोटा चम्मच जीरा और जीरे को डालने के बाद जीरे को अच्छे से हमें भून लेना है, यानी जब तक उसकी खुशबू आ जाए तो अच्छे से हमें जीरे के जो चिटकना होता है ना, वो अच्छे से जीरा चिटक जाए हमारा। तो हम इसमें डालेंगे हमारे जो हमने चॉप करके रखे हैं हमारे वेजिटेबल्स ग्रेवी के लिए, तो हम इसमें डालेंगे लहसुन, अदरक और हरी मिर्च जो हमने कट करके रखे हुए थे। तो हमें इस जिंजर गार्लिक और जो ग्रीन चिली है इसे हमें बहुत ही अच्छे से रोस्ट कर लेना है, पका लेना है, भून लेना है इस तेल में। यानी कि हमें इसे तब तक पकाना है जब तक ये हल्के से कैरमलाइज ना हो जाए, हल्के से गोल्डन गोल्डन ब्राउन से ना हो जाए। तो चलिए हम इसे अच्छे से पकाएंगे तेल में। और देखिए अच्छे से हमारे जो जिंजर गार्लिक हैं ये अच्छे से हमारे कैरेमलाइज हो चुके हैं।
देखिए इसमें एक बहुत अच्छा सा कलर आ गया है। तो अब हम इसमें डालेंगे हमारे कटे हुए प्याज जो हमने काट के रखे हुए थे चॉप करके। तो प्याज हम डाल देंगे ऑयल के अंदर और इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। तो चलिए हम इसे अच्छे से मिक्स कर रहे हैं और मिक्स करेंगे इसे अच्छे से और इसे पकाएंगे तब तक जब तक कि प्याज हमारे सॉफ्ट ना हो जाएं, यानी ये हल्के से पिंक पिंक से ना दिखने लगें, बिल्कुल से ट्रांसलूसेंट हो जाएं। डार्क ब्राउन नहीं करना है हमें इसे, मतलब बिल्कुल गोल्डन सा ब्राउन नहीं करना है, बस हल्का सा ट्रांसलूसेंट करना है। तो देखिए हमारे प्याज ऑलरेडी थोड़े से पिंक से होने लग पड़े हैं, ये लगभग पक चुके हैं। तो बस इनका कलर चेंज होने तक, सॉफ्ट होने तक ही हमें इसे पकाना है। और अब बारी है इनमें डालने की टमाटर। जो टमाटर हमने चॉप करके रखे थे वो टमाटर भी हम इसमें मिक्स कर देंगे। तो चलिए हमारे सभी टमाटर भी चले गए हमारी ग्रेवी में। इसे हम करेंगे अच्छे से मिक्स। आप यहाँ टमाटो प्यूरी भी यूज़ कर सकते हैं अगर आपके पास टमाटो प्यूरी अवेलेबल हो तो, तो आप टमाटो प्यूरी को भी यहाँ पर यूज़ कर सकते हैं। और घर में टमाटो प्यूरी कैसे बनाते हैं इसकी Recipe मैं ऑलरेडी अपने चैनल पे डाल चुकी हूँ। अगर आपने अभी तक वो वीडियो नहीं देखी है तो मैं उसकी लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में छोड़ दूँगी, ज़रूर देखिएगा, वो बहुत ही मज़ेदार Recipe है। तो चलिए टमाटर को हमें सॉफ्ट होने तक पकाना है और इस इसके लिए हम इसमें डालेंगे पानी। तो ये पानी वही पानी है जो हमने पालक को ब्लांच कर किया था, तो उसमें बचा हुआ जो पानी था ना, वही पानी हम इसमें थोड़ा सा डाल रहे हैं। तकरीबन एक कप के आसपास पानी हमने इसमें डाल दिया है। और इस पानी के साथ ही हमें इस जो टमाटर, प्याज और हमारे जो गार्लिक और जिंजर वगैरह हैं, इसे हमें सॉफ्ट कर लेना है। तो बस हम इसे ऐसे ही पकाएंगे एक से दो मिनट के लिए। तो देखिए इसे पकते हुए ऑलरेडी दो मिनट हो चुके हैं और हमारे प्याज, टमाटर सब चीज़ें काफ़ी सॉफ्ट हो चुकी हैं। तो चलिए हम देख लेते हैं हमारी पालक का क्या हाल है। पालक हमारी बिल्कुल ठंडी हो चुकी है। अब हम इसे डालेंगे एक ग्राइंडर में और इसकी हम बनाएंगे फ़ाइन पेस्ट। तो चलिए हम इसे डाल लेते हैं हमारे एक ग्राइंडर में और इसे हम बिल्कुल अच्छे से महीन पेस्ट की तरह पीस लेंगे। तो देखिए हमने पालक की प्यूरी बना ली है और जो हमारी ग्रेवी थी वो भी अब काफ़ी ठंडी हो चुकी है। तो इस ग्रेवी को भी हम डालेंगे मिक्सर के जार में और इसकी भी हम फ़ाइन पेस्ट तैयार करेंगे। चलिए हमने ले लिया है मिक्सर का जार और इसमें हम डाल रहे हैं हमारी ग्रेवी जो कि हमने बना के रखी थी। ध्यान रखिए इसे भी आप ठंडा करके ही पीसिएगा, गरम बिल्कुल मत पीसिएगा क्योंकि ये उड़ सकती है। तो चलिए हम इसकी पेस्ट बना लेते हैं। तो चलिए हम निकाल लेते हैं अपने सभी ड्राई इंग्रेडिएंट्स। तो हमने यहाँ लिया है आधा छोटा चम्मच हल्दी पाउडर और इसके साथ ही साथ हमें यहाँ लेना है एक बड़ा चम्मच धनिया पाउडर। हाँ जी, पिसा हुआ धनिया यानी धनिया पाउडर हमने यहाँ पे लेना है। और साथ ही साथ हमने यहाँ लिया है एक बड़ा चम्मच नमक। नमक आप अपने टेस्ट के हिसाब से ले सकते हैं। इसके साथ ही साथ इसमें यहाँ जाएगा एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर।
थोड़ा तीखा वाला लाल मिर्च पाउडर है। तो हमने यहाँ लिया है एक छोटा चम्मच लाल मिर्च पाउडर और इसके साथ ही साथ जो हमारा मेन इंग्रेडिएंट है और सीक्रेट इंग्रेडिएंट भी इसको हम कह सकते हैं, तो हमें यहाँ लेना है दो बड़े चम्मच बेसन। जी हाँ, बेसन हमने यहाँ पे लिया है दो बड़े चम्मच बेसन, ज़्यादा नहीं, दो बड़े चम्मच बेसन के लिए हैं। चलिए देखते हैं, ग्रेवी भी हमारी तैयार हो चुकी है पिस के। हमने इसकी एक फ़ाइन पेस्ट बना ली है। हमने यहाँ लिया है Paneer और Paneer के हम क्यूब्स कर ले रहे हैं। आप अपने मन चाही शेप इसको दे सकते हैं, अपने हिसाब से इसको काट सकते हैं, जिस साइज़ में इसको कट करना हो। हम इसे क्यूब्स की शेप में काट रहे हैं। तो थोड़ा सा Paneer दिखना चाहिए ना, Palak Paneer है तो। तो हम इसे इतने बड़े पीसेस में काट रहे हैं, आप अपने हिसाब से इसे कट कर सकते हैं। तो जिस पैन में हमने अपनी ग्रेवी तैयार की थी उसी पैन को हमने वापस फ्लेम पर रख दिया है और इसे हम कर लेते हैं ग्रीस। और इसे ग्रीस करने के लिए हम इसमें डाल रहे हैं एक टेबल स्पून मस्टर्ड ऑयल वापस से, और इसे हम कर लेंगे अच्छे से गर्म। तो चलिए, तेल हमारा लगभग गर्म हो चुका है। देखिए साइड से भी ना इसमें मसाला ना जले, इसलिए हम जो हमारा ऑयल है इसे हम अच्छे से फैला देंगे। तो तेल हमारा गर्म हो चुका है, इसमें से अच्छा खासा धुआं निकल रहा है। तो अब हमें इसमें डाल देने हैं हमारे ड्राई इंग्रेडिएंट। सबसे पहले, क्योंकि हमने इसमें लिया है बेसन और बेसन का कच्चापन ख़त्म करना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है, तो हमें इन मसालों को इसमें बहुत ही अच्छे से भून लेना है ताकि जो बेसन का कच्चापन है ना वो बिल्कुल से ख़त्म हो जाए। तो सबसे पहले हम मसालों को अच्छा सा भूनेंगे, बेसन को करेंगे रोस्ट। तो बस आप ऐसे ही बस इसको लगातार चलाते हुए अच्छे से इसको भूनते जाएं। देखिए बेसन का कितना बढ़िया सा कलर आ गया ना, बिल्कुल लड्डू वाला कलर आया ना। तो बेसन हमारा भुन चुका है बाकी मसालों के साथ। तो इसमें हमने जो अपनी ग्रेवी बना के रखी है, पेस्ट तैयार की है, वो हम इसमें डाल देंगे और इस ग्रेवी को हम बहुत ही अच्छे से भूनेंगे जब तक इसमें से ऑयल रिलीज़ ना होने लगे। तो चलिए हम इसे अच्छे से भून लेते हैं और हमारे सारे ड्राई स्पाइसेस ऑलरेडी इसमें जा चुके हैं, तो हमें और कुछ डालने की ऊपर से ज़रूरत नहीं है अभी। तो ग्रेवी को हम अच्छे से भूनेंगे इसमें। इस ग्रेवी को भूनने में ऑलरेडी आपको चार से पाँच मिनट जा सकते हैं। ग्रेवी तो पकी हुई है बट इसका पानी हमें अच्छे से सुखाना है। तो बस आप इसे कंटिन्यूसली चलाते जाएं और ग्रेवी को भूनते जाएं। ऐसे ही हम इसे सौते करेंगे। तो देखिए ग्रेवी हमारी अच्छे से भुन चुकी है। इसको भूनते हुए ऑलरेडी हमें चार मिनट हो चुके हैं। तो ग्रेवी में ऑयल भी रिलीज़ हो चुका है और ये देखिए ग्रेवी कितनी सॉफ्ट हो चुकी है। आपको देखने से पता लग रहा है कि मखमली सी सॉफ्ट सी ग्रेवी है। तो ग्रेवी हमारी हो चुकी है बिल्कुल तैयार। तो अब हमें इसमें डालनी है हमारी पिसी हुई पालक, जो हमने पालक पीस के रखी थी ना, वो हम इसमें डाल देंगे और इसे करेंगे हम अच्छे से मिक्स।
आप पालक को डालने के बाद बहुत ही ज़्यादा केयरफुल रहिएगा, बिकॉज़ पालक जब ग्रेवी में मिक्स होती है ना और जब फ्लेम पे चढ़ती है तो ये बहुत ही ज़्यादा उछलती है। ये उछल उछल के ना फुदक फुदक के हमारे ऊपर आती है। तो इसको केयरफुली मिक्स कीजिएगा और कोशिश कीजिए इसको लिड लगाकर ही पकाइएगा, क्योंकि पालक जब उड़ती है तो वो गर्म है, आप जल सकते हैं उससे। आप इसे लिड लगाकर इसे पकने के लिए रखेंगे हम। तो चलिए हम इसमें लगाते हैं लिड और इसको पकने के लिए रखेंगे मीडियम टू लो फ्लेम पर तकरीबन पाँच मिनट के लिए। तो चलिए हमने इस पर लगा दी है लिड और इसे हम पाँच मिनट तक पकाएंगे। तो देखिए पाँच मिनट हो चुके हैं इसे पकते हुए। तो देखते हैं हमारी पालक की क्या कंसिस्टेंसी है। तो पालक हमारी पक चुकी है बहुत अच्छे से। तो हमने फ्लेम को थोड़ी देर के लिए ऑफ़ कर दिया है और अब जो पनीर के पीसेस हैं हम इसमें ऐड करेंगे सारे और इसे हल्के हाथ से हम कर लेंगे मिक्स। बहुत तेज़ी तेज़ी मिक्स नहीं करना है, पनीर टूट सकता है। तो आप इसे आराम से पनीर को इसमें मिक्स कर लें। और अब हम इसमें डालेंगे हमारा लास्ट इंग्रेडिएंट और सबसे ज़रूरी इंग्रेडिएंट यानी कि फ्रेश क्रीम। तो जी हाँ, हमने यहाँ पे ली है करीब तकरीबन चार टेबल स्पून फ्रेश क्रीम, तो जो कि हम इस पालक में मिक्स करेंगे। अब Creamy Palak Paneer है तो क्रीम तो बनेगी ना, थोड़ा हैवी हो जाता है बट कभी-कभी चलता है। तो इस क्रीम को हम करेंगे अच्छे से मिक्स। क्रीम डालने के बाद बहुत ज़्यादा देर तक हमें पालक को नहीं पकाना है, बट थोड़ा सा हम इसे पकाएंगे ताकि क्रीम जो है पालक में अच्छे से मिक्स हो जाए और अच्छा सा अपना टेस्ट पालक में दे दे। तो हम लगाते हैं लिड और इसे पकाते हैं। तो चलिए पकते हुए इसे ऑलरेडी तीन मिनट हो चुके हैं, हमें बस पालक को ऑलमोस्ट इतना ही पकाना है। तो चलिए हम देखते हैं कि हमारी पालक की क्या पोजीशन है। देखिए कितनी गर्म है और अभी भी ये फुदक रही है। तो चलिए हम इसे अच्छे से करते हैं मिक्स। पालक ने अपना कलर दे दिया है, क्रीम पालक में अच्छे से मिक्स हो चुकी है। तो हम फ्लेम को करते हैं ऑफ। और अब हमें तैयार करना है पालक के लिए एक छोटा सा Tadka. तो हमने ले लिया है एक Tadka पैन और इसमें हमने डाला है एक टेबलस्पून देसी घी और देसी घी भी हमारा गर्म हो चुका है। तो हम फ्लेम को कर रहे हैं ऑफ और इसमें हम डाल रहे हैं एक खड़ी लाल मिर्च और इसके साथ ही साथ हमें डालना है यहाँ पर वन फोर्थ टी स्पून कश्मीरी मिर्च, यानी जो कलर वाली मिर्च होती है ना वो वाली मिर्च का पाउडर। और ये जले नहीं, इससे पहले ही हमें इसे शिफ्ट कर देना है हमारी Palak Paneer में। तो चलिए हम फटाफट से इसे डालते हैं हमारी Palak Paneer के अंदर और इसे हम कर देंगे लिड से कवर। तो चलिए हमने इस पे लगा दी है लिड। तो अब लिड को खोल के देखते हैं। देखिए कितनी बढ़िया लग रही है हमारी Palak Paneer, बिल्कुल रेडी है। तो आप लोग इसे ज़रूर ट्राई करें और मुझे बताएं ये आपको कैसी लगी।
तो गाइज़, अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगती है तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, इसे अपने फैमिली फ्रेंड्स के साथ ज़रूर शेयर करें और bell icon को हिट करना बिल्कुल ना भूलें, जिससे मेरे नेक्स्ट वीडियो की notification आपको मिलती रहेगी, वो भी बिल्कुल फ्री में। Thank you for watching.